दोस्तों, बाहुबली दे कॉन्क्लिजन, जो कि बाहुबली स्रीज की दूसरी मूवी है, उसको रिलीज हुए चार साल पूरे हो गए है। बाहुबली मूवी स्रीज भारत की सबसे पॉपुलर मूवी स्रीज है, और सबसे ज़्यादा बॉक्स ओफिस कलेक्शन करने वाली मूवी भी है। साथ ही इसने भारती सिनेमा के स्टेंडर्ड को नई उचाईयों पर पहुँचा दिया है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बाहुबली मूवी स्रीज के कुछ ऐसे फेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, जो बहुत कम लोगों को पता है। तो चलिए सुरू करते हैं। इस मूवी में राजा मॉली परिवार के 15 सदश्यों ने काम किया था। एस एस राजा मॉली के पिताजी विजन्दर परसाद एस की कहानी लिके थी। एम एम किरवानी जो कि राजा मौली जी के कजिन भाई थे उन्होंने मूवी का म्यूजिक दिया था SS राजा मौली जी की पत्नी कोस्ट्यूम डिजाइनर थी SS राजा मौली जी की बेटी दांसर थी जिसने सारा हो बाहूल बली गाने पर भी डांस किया था और राजा माउली जी का बेटा सेकंड यूनिट डाइरेक्टर था परभास ने अपने पांस साल केवल बाहुबली मुवी के लिए दिये और सन 2012 से 2017 तक कोई और प्रोजेक्ट नहीं किया बाहुबली मुवी सीरीज का बजट 430 करोड था जिसमें फर्ष्ट पार्ट को 180 करोड रुपए में बनाये गया वहीं सेकंड पार्ट में 250 करोड रुपए खर्च हुए बाहुबली दे कॉंक्लिजन मुवी का क्लाइमेक्स सीन 30 करोड रुपए में सूट किया गया था इतने बजट में तो मुवी बन जाती है लेकिन S.S. राजा मौली ने हीरो और विलेन के फाइट सीन पर 30 करोड रुपए खर्च कर दिये बाहुबली मुवी को बनाने में लगबग 2500 VFX सूट सूट किये गए थे जिन्हें दुनिया वर के 36 स्टूडियो में इस प्रजेक्ट पर 1300 VFX आर्टिस्ट ने काम किया था बाहुबली मुवी के सेट को बनाने में 2500 लोगों की मदद लगी थी साबुशाई रिल ने महीश मती के 1500 इसकेच तयार किये थे और ये सेट आज भी राजामोली फिल्म सिटी का हिस्सा है इस मुवी के केरेक्टर्स के पहनने के लिए 1500 से ज़्यादा ज्वेलरी सेट्स तयार किये गए थे जो कि चांदी के बनाए गए थे और सोन्य की पोलिस की गई थी बहुबली मुवी फिल्म मेकर्स ने परभास को 1.5 क्रोड रुपए के जिम एक्विप्मेंट स्किप्ट किये थे क्योंकि बहुबली केरेक्टर एक बहुती स्ट्रोंग फिजिक की डिमांड करता है परभास को अपना वजन 82 केजी से बढ़ाकर 102 केजी करना था वो भी मस्कुलर फिजिक के साथ इसलिए फिल्म मेकर्स ने सारा जिम सेट परभास के घर पर ही लगवा दिया और उसका रिजल्ट भी हमने मुवी में देखा है दोस्तों दूसरी बहुबली मुवी का बनना आसान नहीं है क्योंकि इस मुवी से जुड़े सभी पात्रों और सभी लोगों ने बहुत ही शांदार महनत की है और बहुत ही शांदार काम किया है तो दोस्तों ये थे बहुबली दे कॉंक्लिजन मुवी की चोथी एनिवरसरी पर बहुबली मुवी से रिलेटेर कुछ अमेजिंग फैस आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद